जय सिया राम भक्तजनों, प्यारे भक्तों, भगवान स्वयं कहते हैं कि अगर आप यह एक कार्य करोगे तो मैं हमेशा आपके साथ रहूँगा। प्यारे भक्तों, वह क्या कार्य है जिसके करने से भगवान हमेशा हमारे साथ रहें? इससे अच्छी बात तो और कोई हो नहीं सकती। प्यारे भक्तों, बहुत छोटी सी बात है, बड़े ध्यान से समझना। आप लोगों को बार बार यही बताने का प्रयास किया जाता है कि आप भगवान का भजन, सुमरन, ध्यान कैसे करें और किस समय करें। तो प्यारे भक्तों, हम आपको ये स्पष्ट बता देना चाहते हैं कि आपको केवल और केवल एक ही काम करना है और वही कार्य सबसे सर्वोत्तम है और वही कार्य करने से भगवान आपके साथ हमेशा रहेंगे। निसंदेह, इसमें कोई संदेह नहीं है। प्यारे भक्तों, वह क्या काम है? वह काम बहुत छोटा सा है और बहुत ही सरल है। अगर आप उसे करना शुरू कर दें तो वास्तव में ही भगवान आपके हमेशा साथ रहेंगे। वह कार्य है कि आप अपनी श्वासों को मन के द्वारा अपने साथ एकाग्रचित करते रहें, क्योंकि श्वास ही इस जीवन का सार है। अगर यह श्वास शरीर में नहीं है तो समझ लो कुछ भी नहीं है। श्वास से ही हमारा जीवन है। इसलिए आप केवल केवल ये एक ही कार्य करें, वह है श्वासों के साथ मन को जोड़ दें, मन को श्वासों के साथ जोड़ दें। बस इतना ही कार्य करना है। अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा ये कार्य कर सकेंगे तो भगवान वास्तव में आपके साथ रहेंगे, क्योंकि भगवान स्वयं कहते हैं कि मैं श्वासों के अंदर हूँ, मैं दिल की धड़कन में हूँ, मैं अनहद में हूँ। भगवान स्वयं बताते हैं, लेकिन धड़कन में देखना बड़ा मुश्किल काम है, अनहद के साथ जुड़ना बड़ा मुश्किल काम है, लेकिन श्वास के साथ जुड़े रहना, श्वासों को मन से देखना, ये सबसे आसान कार्य है। तो प्यारे भक्तों, आप केवल और केवल यह कार्य करें कि ज़्यादा से ज़्यादा अपनी श्वासों के साथ मन को जोड़ने का प्रयास करें। और जैसे आप प्रयास करेंगे, एक दिन वह समय आएगा कि आपको हर समय श्वासों का ध्यान अपने आप होने लगेगा। तो बस जब ये कार्य होने लगेगा तो भगवान आपके साथ होंगे, और जब भगवान आपके साथ होंगे तो आपका कोई भी कार्य निष्फल नहीं हो सकता। हर कार्य में सफलता मिलेगी, आपको सुख ही सुख होगा, दुख नाम मात्र होगा भी नहीं। तो प्यारे भक्तों, आप समझ गए होंगे। अब हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय सिया राम।